दोस्तों नमस्कार। हिन्दी साहित्य के इन महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करने के पश्चात आप हिन्दी साहित्य के प्रश्नों को आत्मविश्वास पूर्वक हल कर सकेंगे। प्रद्युमन चरित्र के रचनाकार कौन हैं? सुधारू अग्रवाल जी। भक्ति काल में रणमल छंद नामक वीर काव्य की रचना की थी श्रीधर ने। अकबर दरबार के सम्मानित कृष्ण भक्त कवि कौन थे? कुंभन दास जी। भ्रमर गीत प्रसंग का मूल स्रोत क्या है? श्रीमद्भागवत का दसम स्कंध। राम भक्ति सर्वप्रथम उत्पन्न हुई थी दक्षिण के अलवारों में। उत्तर भारत में राम भक्ति को प्रचारित करने का श्रेय किसे जाता है? रामानंद जी को। रामानंद कबीर के गुरु हैं। बंगला भाषा में राम कथा का वर्णन किया गया कृतिवास रामायण में। राम काव्य परंपरा में रामानंद की रचना है रामरा राम रक्षा स्रोत। रामचरितमानस की रचना कब प्रारंभ आरंभ की गई? सन 1631 ईस्वी में। तुलसीकृत रामचरितमानस किस भाषा में है? अवधी भाषा में। रामचरितमानस का काव्य रूप है महाकाव्य। श्री कृष्ण गीतावली, विनय पत्रिका, गीतावली, वैराग्य संदीपनी की रचना तुलसीदास जी ने किस भाषा में की थी? ब्रज भाषा में। ये सभी रचनाएं तुलसीदास जी की रचनाएं हैं और इनकी जो भाषा थी वो ब्रज भाषा थी। रामचरितमानस में प्रधान रस के रूप में जिस रस को मान्यता मिली है वह है शांत रस। रामचरितमानस में वक्ता श्रोता के युग्म कितने थे? चार। विशिष्ट प्रबंध काव्य रामचंद्रिका के रचनाकार हैं केशवदास जी। केशवदास जी को जो है छंदों का, इनकी रचनाओं को छंदों का अजायबघर कहा जाता है। इन्होंने अपने छंदों में बहुत ही विशिष्ट प्रकार के छंदों का प्रयोग किया था, इसीलिए इन्हें जो है काव्य का प्रेत या फिर छंदों, विशिष्ट प्रकार के छंदों को प्रयोग करने वाला कहा जाता है।
नाभादास जी की किस कृति में राम की दिनचर्या वर्णित है? अष्टयाम में। तुलसीदास को काली काल का वाल्मीकि कहा है नाभादास जी ने। तुलसीदास का वह ग्रंथ कौन सा है जिसमें ज्योतिष का वर्णन किया गया है? रामाज्ञा प्रश्नावली में। रूपकों का बादशाह कहा जाता है तुलसीदास जी को। अग्रदास किसके शिष्य थे? कृष्णदास पयहारी के। रामचंद्र शुक्ल ने तुलसी कृत कितनी रचनाओं का उल्लेख किया है? बारह रचनाओं का। नाभादास के गुरु का नाम था अग्रदास। श्री कृष्ण गीतावली की रचना तुलसी जी ने किस स्थान पर की थी? वृंदावन में। हनुमन्ना अंटक के रचनाकार हैं हृदयराम। रघुनाथ चरित्र कृति है परशुराम देव जी की। हनुम चरित्र के कवि हैं रायमल पांडे। रामचरितमानस पूर्ण हुआ था दो वर्ष सात माह में। कालक्रम की दृष्टि से रीति काल के प्रवर्तक कौन है? कृपा राम। रीति काल की समय सीमा है 1643 से 1843 तक। डॉक्टर नगेंद्र ने रीति काल का प्रवर्तक माना है केशव जी को। आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने रीति काल को किस नाम से पुकारा है? श्रृंगार काल की संज्ञा दी है। रीति काल की अविरल परंपरा आरंभ होती है चिंतामणि से। रीति शब्द का सामान्य अर्थ है पद्धति विशेष। आचार्य आचार्य शुक्ल ने रीति काल का प्रवर्तक माना है चिंतामणि जी को। रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का समय निर्धारित किया है संवत 1700 से संवत 1900 तक। रीतिकाल को अलंकृत काल कहा है मिश्र बंधु ने। तो आज के सेशन यहीं पर समाप्त होता है। बाकी के बचे हुए हिंदी साहित्य के प्रश्नों को अगले सेशन में कंप्लीट किया जाएगा। अगर आप पिछले हिंदी साहित्य के प्रश्नों को देखना चाहते हैं तो आप हिंदी नाम से प्लेलिस्ट है, उस प्लेलिस्ट में जाकर आप जो है हिंदी साहित्य के पिछले प्रश्नों को देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक ना किया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। दोस्तों मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।